C I E T N C E R T की ओर से प्रस्तुत है कक्षा पाँच के लिए गणित की पाठ्यपुस्तक गणित का जादू का दसवां अध्याय, दसवां और सौवां भाग, पेज 134। तुम्हारी इस्तेमाल की हुई सबसे छोटी पेंसिल की लंबाई कितनी है? इस पेंसिल की लंबाई अंदाजे से लिखो, खाली जगह, Centimeter. इसे Scale से मापो। तुम्हारा Andaza कितना अच्छा है? हम देख सकते हैं कि अंजू ने एक लेंस का उपयोग किया है जिससे कि पेंसिल बड़ी दिखाई देती है। यह तीन Centimeter से Zyada लंबी है। यहाँ एक बच्ची, Scale, लेंस और पेंसिल दिखाए गए हैं। इसके अलावा एक कीड़ा भी दिखाया गया है। यहाँ एक Centimeter के दस बराबर भाग हैं, तो हर भाग एक Centimeter का दसवां भाग है। एक Centimeter के एक दसवें भाग को एक Milimeter कहते हैं, अर्थात एम एम। ओह, तो यह पेंसिल तीन Centimeter और छह Milimeter लंबी है। देखो, मैं तीन Milimeter लंबी हूँ, यानी एम एम। पर मैं बहुत लंबी हूँ, एक Centimeter के सात दसवें भाग के बराबर या खाली जगह Milimeter. हम एक Centimeter के एक दसवें भाग को शून्य दशमलव एक Centimeter कहते हैं। हम इसे शून्य दशमलव एक Centimeter पढ़ते हैं, तो एक Milimeter शून्य दशमलव एक Centimeter के बराबर है। पेज 135। इस पेंसिल की लंबाई कितनी है? खाली जगह Milimeter. इसकी लंबाई Centimeter में कितनी है? मेंढक। क्या तुमने मेंढक देखे हैं? कहाँ? तुमने कितनी तरह के मेंढक देखे हैं? क्या सभी मेंढकों की लंबाई एक जैसी होती है? यहाँ दो मज़ेदार उदाहरण हैं। गोल्ड मेंढक। इस तरह का मेंढक दुनिया के सबसे छोटे मेंढकों में से एक है। इसकी लंबाई केवल शून्य दशमलव नौ Centimeter है। Andaza लगाओ कि ऐसे कितने मेंढक तुम्हारी छोटी उंगली पर बैठ सकते हैं। बुल मेंढक। पर यह सबसे बड़े मेंढकों में से एक है। इसकी लंबाई तीस दशमलव पाँच Centimeter तक होती है। शून्य दशमलव नौ Centimeter का क्या मतलब है? यह खाली जगह Milimeter के बराबर है। हम यह भी कह सकते हैं कि यह एक Centimeter का नौ दसवां भाग है, सही है ना? तो तीस दशमलव पाँच Centimeter खाली जगह Centimeter और खाली जगह Milimeter के बराबर है।
ऐसे कितने बड़े मेंढक एक मीटर के Scale के बराबर होंगे? अगर वे एक कतार में बैठें तो कितने छोटे मेंढक एक मीटर जगह घेरेंगे? खाली जगह। यहाँ एक बच्चा मेंढक, लेंस, कील और Scale इत्यादि दिखाए गए हैं। अभ्यास का समय। एक, कील की लंबाई है दो Centimeter और खाली जगह Milimeter या दो Dashamlav खाली जगह Centimeter. पेज 136 यहाँ Scale, भिंडी और मोमबत्तियाँ दिखाई गई हैं। दो, इस भिंडी की लंबाई खाली जगह Centimeter और खाली जगह Milimeter है। हम इसे खाली जगह Centimeter भी लिख सकते हैं। तीन, इस पन्ने पर दिए गए Scale के सहारे मोमबत्ती एक और मोमबत्ती तीन की लंबाई में अंतर पता करो। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसको तीन कॉलम्स में बांटा गया है। पहले में लंबाई, दूसरे में लंबाई Centimeter और Milimeter में और तीसरे में लंबाई Centimeter में लिखा है। लंबाई वाले कॉलम में मोमबत्ती एक, लौ एक, मोमबत्ती दो, लौ दो, मोमबत्ती तीन, लौ तीन लिखा है। इसके अनुसार आपको खाली स्थानों की पूर्ति करनी है। Andaza लगाओ और रंग भरो। बिना नापे नीचे दी हुई डंडियों में दिखाए गए रंग भरो, फिर जाँच करो। एक Centimeter से छोटी डंडी लाल, एक Centimeter से दो Centimeter के बीच की डंडी नीली, दो Centimeter से तीन Centimeter के बीच की डंडी हरी, तीन Centimeter से चार Centimeter के बीच की डंडी नारंगी। यहाँ कुछ डंडियाँ दिखाई गई हैं। पेज एक सौ सैंतीस। Andaza लगाओ, बनाओ और नापो। इन चीज़ों के चित्र बनाने के लिए इनकी लंबाई का Andaza लगाओ और बनाओ। अपने दोस्त को भी इन्हें बनाने को कहो। चित्र बनाने के बाद Scale से इनकी लंबाई नापो। किसके चित्र का Andaza Zyada अच्छा था? इस पृष्ठ पर भी एक तालिका दी गई है जिसमें बनाने के लिए चीज़ें, तुम्हारे चित्र की लंबाई और तुम्हारे दोस्त के चित्र की लंबाई कॉलम में लिखनी है। बनाने के लिए जो चीज़ है वो एक Centimeter से कम लंबाई की एक चींटी, लगभग सात Centimeter लंबी पेंसिल, ग्यारह Centimeter लंबा गिलास जिसमें पाँच Centimeter तक पानी है, बीस Centimeter परिमाप की एक चूड़ी और सोलह Centimeter लंबा घुंघराला बाल है। इसी के आधार पर आपको खाली स्थानों की पूर्ति करनी है। हमारी आँखें धोखा खाती हैं? कौन सी रेखा Zyada लंबी है, ए या बी? हर रेखा को नापो और Centimeter में उसकी लंबाई लिखो। तुम्हारा Andaza कितना अच्छा है? यहाँ कुछ रेखाएँ हैं और दो बच्चे हैं।
A, B, C, D. कौन सी रेखा Zyada लंबी है, सी या डी? हर रेखा को नापो। तुम्हारा Andaza कितना अच्छा है? पेज 138। किसकी पूंछ सबसे लंबी है? यहाँ कुछ जानवर दिखाए गए हैं। इन जानवरों पर विचार करो। Andaza लगाओ कि किसकी पूंछ सबसे लंबी है। अब पूंछों को नापो। तुम्हारा Andaza कितना अच्छा है? यहाँ एक चूहा, बिल्ली, कुत्ता, छिपकली, बंदर और सुअर दिखाए गए हैं। एक सौ रुपए का नोट भी दिखाया गया है। सबसे लंबा नोट? सौ रुपए के नोट की Lambayi कितनी होगी? Andaza लगाओ। अब Scale से इसे नापो। अब और वस्तुओं की Lambayi और चौड़ाई का Andaza लगाओ। फिर इन्हें नापो। अपने अंदाज और अपने नाप के बीच के अंतर का पता लगाओ। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें चीज़ों के नाम हैं। सौ रुपए का नोट, दस रुपए का नोट, बीस रुपए का नोट, पाँच रुपए का नोट, पोस्ट कार्ड, गणित का जादू किताब। आपको इनके अनुसार खाली स्थानों की पूर्ति करनी है। कॉलम है Centimeter में तुम्हारा अंदाज, Lambayi और चौड़ाई, Centimeter में तुम्हारा नाप, Lambayi और चौड़ाई। यहाँ चित्र में दर्शाया गया है बैग एक सौ बीस रुपये पचास Paise, अंडे एक अंडा दो रुपये पचास Paise का, सूरज रूपी खिलौना पाँच सौ सड़सठ रुपये पच्चीस Paise, साबुन आठ रुपये पिछहत्तर Paise, माचिस पचास Paise, पेन छः रुपये पचास Paise, चप्पल बत्तीस रुपये निन्यानवे Paise. पेज एक सौ उनतालीस। यहाँ एक बच्ची और एक महिला दिखाई गई हैं। इस अनोखी Keemat को देखो, बत्तीस रुपये और निन्यानवे Paise. पर जब हम उन्हें तैंतीस रुपये देते हैं तो वे हमें एक पैसा वापस नहीं देते। ये एक पैसा कम दिखाकर हमें उल्लू बनाते हैं। एक पैसा एक रुपए का कौन सा Bhag है? एक पैसा एक रुपए का एक Sauvaan भाग है, है ना? इसे लिखा जाता है शून्य Dashamlav शून्य एक रुपये। इसलिए हम निन्यानवे Paise को शून्य Dashamlav नौ नौ रुपये लिखते हैं। एक, माचिस की डिब्बी कितने पैसे की आती है? खाली जगह। दो, माचिस की कितनी डिब्बियाँ दो रुपये पचास Paise में ली जा सकती हैं? खाली जगह।
तीन, एक साबुन की टिकिया का कितना दाम है? खाली जगह। चार, अरुण एक साबुन खरीदना चाहता है। उसके पास एक पाँच रुपए का सिक्का, दो एक रुपए के सिक्के और चार पचास पैसे के सिक्के हैं। उसे कितने पैसे वापस मिलेंगे? रुपए में लिखो। खाली जगह। यहाँ कुछ बच्चे दिखाए गए हैं। कर्णन, साठ रुपए लो और एक सही एक बटा दो दर्जन अंडे खरीदो। बचे हुए पैसों से तुम कलम खरीद सकते हो। क्या मैं तेरह रुपए में दो कलमें खरीद सकती हूँ? पाँच क। एक अंडा दो दशमलव पाँच शून्य रुपए का है। एक सही एक बटा दो अंडे कितने रुपए के होंगे? खाली जगह। ख। कर्णन कितनी कलमें खरीद सकता है? कर्णन के पास कितने पैसे बचे हैं? छह। दो कलमों का दाम है खाली जगह, रुपए। क्या वह दो कलमें खरीद सकती है? पेज 140 अभ्यास का समय। मिलान करो। हर पीले बॉक्स को एक हरे और एक गुलाबी बॉक्स से मिलाओ। एक बटा दो रुपया। तीर का निशान। पचास पैसे। तीर का निशान। शून्य दशमलव पाँच शून्य रुपया। यहाँ एक बटा दो रुपये को पचास पैसे और ज़ीरो दशमलव पाँच शून्य रुपया से मिलाया गया है। इसी प्रकार आप अन्य को हल कीजिए। जैसे आपको बताना है कि एक बटा दस रुपया किस किस के बराबर है और पाँच बटा सौ रुपया किस किस के बराबर है, तीन बटा चार रुपया, निन्यानवे बटा सौ रुपया और एक बटा चार रुपया किस किस के बराबर है। उदाहरण के अनुसार आप भी इसको हल कीजिए। मिलाने के विकल्प हैं पाँच पैसे, पच्चीस पैसे, निन्यानवे पैसे, पचास पैसे, पिछहत्तर पैसे, दस पैसे, शून्य दशमलव सात पाँच रुपया, शून्य दशमलव पाँच शून्य रुपया, शून्य दशमलव शून्य पाँच रुपया, शून्य दशमलव एक शून्य रुपया, शून्य दशमलव दो पाँच रुपया, शून्य दशमलव नौ नौ रुपया। रंग बिरंगे डिज़ाइन। यहाँ एक चींटी है और एक रंग बिरंगा डिज़ाइन है। इस कागज़ का कितना भाग नीला है? खाली जगह बटा दस। इस कागज़ का कितना भाग हरा है? खाली जगह। कौन सा रंग इस कागज़ का शून्य दशमलव दो भाग ढकता है? खाली जगह। अरे, नीले रंग की पट्टी कागज़ का शून्य दशमलव एक हिस्सा है। अब दूसरे कागज़ पर विचार करो। हर पट्टी दस बराबर खानों में बांटी गई है। कुल मिलाकर कितने खाने हैं?
यहाँ एक और डिज़ाइन दिया गया है। क्या हर खाना कागज़ का एक बटा सौ भाग है? कितने नीले खाने हैं? खाली जगह। तो क्या नीला हिस्सा दस बटा सौ है? हमने देखा कि नीला हिस्सा कागज़ के एक बटा दस हिस्से के बराबर है। हमने उसे कागज़ का शून्य दशमलव एक भाग लिखा। पेज एक सौ इकतालीस। क्या हम कह सकते हैं कि दस बटा सौ बराबर एक बटा दस बराबर शून्य दशमलव एक शून्य बराबर शून्य दशमलव एक? सोचो, क्या हम दस Paise को रुपए का शून्य दशमलव एक लिख सकते हैं? कितने खाने लाल हैं? यह कागज़ का कौन सा भाग है? पंद्रह बटा खाली जगह। क्या हम इसे कागज़ का शून्य दशमलव एक पाँच भाग लिख सकते हैं? संकेत। याद है हमने कैसे निन्यानवे Paise को शून्य दशमलव नौ नौ रुपये लिखा था? अब कागज़ का तीन बटा सौ भाग काला है तो हम कह सकते हैं कि शून्य दशमलव खाली जगह भाग काला है। इस कागज़ में सफ़ेद रंग के कितने खाने हैं? दूसरे कागज़ का कितना हिस्सा सफ़ेद है? चींटी कहती है, परेशान मत हो, शून्य दशमलव एक शून्य और शून्य दशमलव एक बराबर हैं। याद रखो कि यह पचास Paise का सिक्का शून्य दशमलव पाँच शून्य रुपया और शून्य दशमलव पाँच रुपया भी है। अपने डिज़ाइन बनाओ। यहाँ कुछ वर्ग दिए गए हैं। इस वर्ग के शून्य दशमलव चार पाँच भाग में लाल रंग भरकर एक मज़ेदार डिज़ाइन बनाओ। चार रंगों का उपयोग करो। हर रंग को इस वर्ग का शून्य दशमलव शून्य पाँच भाग ढकना चाहिए। खेल दिवस। मल्लापुरम के स्कूल का खेल दिवस हुआ। लंबी कूद में पहले पाँच बच्चे हैं। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें लिखा है, टीना तीन दशमलव पाँच शून्य मीटर, मीना चार दशमलव शून्य पाँच मीटर, रेहाना चार दशमलव पाँच शून्य मीटर, अनु तीन दशमलव शून्य पाँच मीटर, अमीना तीन दशमलव तीन पाँच मीटर। यहाँ एक बच्ची लंबी कूद कूदती हुई दिखाई गई है। टीना ने तीन दशमलव पाँच शून्य मीटर की कूद लगाई, जो कि तीन मीटर और पचास Centimeter है। पर अनु कितना लंबा कूदी? खाली जगह, मीटर और खाली जगह Centimeter. लंबी कूद में कौन जीता? खाली जगह।
पेज एक सौ बयालीस। पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर आने वालों का नाम स्टैंड पर लिखो। क्या तुम्हें याद है कि एक मीटर बराबर सौ Centimeter? तो एक Centimeter एक मीटर का एक बटा सौ भाग है। हम एक Centimeter को खाली जगह मीटर भी लिखते हैं। तीन, एक, दो। मीटर में लिखें। तीन मीटर पैंतालीस Centimeter, खाली जगह मीटर। निन्यानवे Centimeter, खाली जगह मीटर। एक मीटर और पाँच Centimeter, खाली जगह मीटर। तुम कितने बड़े हो सकते हो? क। यहाँ एक पहलवान और दो बच्चे दिखाए गए हैं। सांस छोड़ने के बाद एक दशमलव पाँच दो मीटर अंतर, खाली जगह। लंबी सांस लेने के बाद एक दशमलव आठ दो मीटर। अपने लिए करो और पता करो। ख। दो मीटर की Lambayi तक पहुँचने के लिए तुम्हें 45 Centimeter और बढ़ना होगा। यहाँ एक चित्र है जिसमें दो बच्चियाँ, एक कुत्ता, दरवाज़ा और पर्दा दिखाए गए हैं। दिनेश की Lambayi कितने मीटर है? खाली जगह, मीटर, खाली जगह, Centimeter. पेज 143 अभ्यास का समय। एक अलग अलग देशों की मुद्रा। क्या तुमने दूसरे देशों में इस्तेमाल होने वाले नोट या सिक्के देखे हैं? शिवम बैंक ने एक तालिका यह बताने के लिए दी है कि हमें कितने रुपए मिल सकते हैं अगर हम अपना पैसा अलग-अलग देश के पैसों से बदलें तो। यहाँ एक तालिका दी गई है जिसमें तीन कॉलम हैं। पहले में देश, दूसरे में मुद्रा और तीसरे में भारतीय पैसों में बदलकर इसका क्या मान होगा ये बताया गया है। जैसे कोरिया देश की मुद्रा वॉन है और भारतीय पैसों में इसको बदलकर ये शून्य दशमलव शून्य चार रुपये हो जाएगी और श्रीलंका की मुद्रा एल के आर रुपया है, भारतीय मुद्रा में ये शून्य दशमलव तीन सात रुपये हो जाएगी। इसी प्रकार से नेपाल रुपया एन पी आर शून्य दशमलव छः तीन, हांगकांग डॉलर एच के डी पाँच दशमलव एक शून्य, दक्षिणी अफ्रीका रैंड पाँच दशमलव एक आठ, चीन युआन पाँच दशमलव पाँच शून्य, यूएई दिरहम दस दशमलव आठ शून्य, यूएसए डॉलर उनतालीस दशमलव सात शून्य, जर्मनी यूरो अट्ठावन दशमलव तीन शून्य, इंग्लैंड पाउंड सतहत्तर दशमलव सात छः।
ये कीमतें पंद्रह दो दो हज़ार आठ की हैं। यहाँ कुछ देशों की मुद्राएँ दिखाई गई हैं। क, किस देश की मुद्रा की भारतीय रुपयों में सबसे Zyada Keemat है? ख, मिथुन के अमेरिका में रहने वाले अंकल ने उसे उपहार में 10 यूएसए डॉलर भेजे हैं। मिथुन ने स्कूल की यात्रा के लिए 350 रुपए का उपयोग किया। मिथुन के पास कितनी राशि बच गई? यहाँ एक चित्र में पहाड़ी स्थल पर एक बस जा रही है। कुछ पेड़ भी दिखाए गए हैं। बच्चों से Dashamlav वाली बड़ी गुणा करने की अपेक्षा न करें। प्रोत्साहित करें कि बच्चे रुपए में सोचें, जैसे पिछहत्तर Paise गुणा दो को दो पचास पैसों और दो पच्चीस पैसों के सिक्कों के रूप में सोचा जाए। पेज एक सौ चवालीस। ग। मजीद के पिताजी यूएई में काम करते हैं। उन्हें तनख्वाह में एक हज़ार दिरहम मिलते हैं। अरुण के पिताजी श्रीलंका में काम करते हैं। वे दो हज़ार श्रीलंकन रुपए कमाते हैं। तनख्वाह में किसको Zyada भारतीय रुपए मिलते हैं? घ। लीना की आंटी उसके लिए चीन से तोहफा लाईं। उसकी Keemat तीस युआन थी। पता करो कि यह भारतीय रुपयों में कितने का है। यहाँ एक बच्ची एक तोहफा लिए हुए है। अंग, आस्था को कुछ हांगकांग डॉलर और वॉन चाहिए। चार रुपए के कितने वॉन मिलेंगे? चार सौ रुपए के। पाँच सौ आठ रुपयों को वह कितने हांगकांग डॉलर से बदल सकती है? दो, किरण दो सौ रुपये लेकर खरीदारी करने गई। बिल को देखो, दुकानदार सही जगह बिंदु लगाना भूल गया। बिंदुओं को सही जगह लगाओ और बिल के कुल पैसों का पता लगाओ। यहाँ कुछ सामान दिखाया गया है और कुछ लोग भी हैं। यहाँ एक तालिका में चीज़, मात्रा और Keemat बताई गई हैं। साबुन मात्रा एक, Keemat बारह सौ पचास रुपये। हरा चना एक किलो पाँच हज़ार पच्चीस रुपये। चाय दो सौ पचास ग्राम रुपए, Keemat दो हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये। नारियल तेल एक लीटर छः हज़ार रुपये। तीन, कौन सा शहर ठंडा है? मैं हिमाचल प्रदेश में रहता हूँ। सर्दियों में वहाँ का तापमान दो अंश सेल्सियस हो जाता है। कभी-कभी पानी के पाइपों में बर्फ जम जाती है। लेकिन राजस्थान, जहाँ मैं रहती हूँ, वहाँ का तापमान 48 अंश सेल्सियस तक पहुँच जाता है। यहाँ बहुत गर्मी होती है। हमें पानी लाने के लिए कई किलोमीटर तक चलना पड़ता है।
छात्रों को प्रेरित करें कि वे समाचार पत्र और टीवी में विभिन्न शहरों के तापमानों को देखें। हमने यहाँ अधिकतम या न्यूनतम शब्दों का प्रयोग नहीं किया है, बल्कि यहाँ यह बताने की कोशिश की गई है कि तापमान दिन में दो अलग समय में, दिन और रात को नापा जा सकता है। यहाँ Dashamlav की सरल घटा की स्थितियों का उपयोग किया गया है। इसके द्वारा वे शहरों व राज्यों की राजधानियों के नाम से भी परिचित होंगे। उन्हें प्रेरित करें कि वे दूसरे देशों की राजधानियों के तापमान को भी रिकॉर्ड करें। पेज 145। 16 जनवरी 2008 को शाम के तीन बजे इन शहरों का तापमान रिकॉर्ड किया गया। श्रीनगर आठ दशमलव एक अंश सेल्सियस, जयपुर तेईस दशमलव दो अंश सेल्सियस, भोपाल पच्चीस दशमलव नौ अंश सेल्सियस, कोलकाता छब्बीस दशमलव छः अंश सेल्सियस, गुवाहाटी चौबीस दशमलव आठ अंश सेल्सियस, मुंबई पैंतीस दशमलव एक अंश सेल्सियस, तिरुवनंतपुरम तैंतीस दशमलव पाँच अंश सेल्सियस, चेन्नई उनतीस दशमलव नौ अंश सेल्सियस। तीन। तिरुवनंतपुरम में 40 अंश सेल्सियस तक तापमान पहुँचने के लिए तापमान को कितना और बढ़ना चाहिए? चार। चेन्नई से कोलकाता का तापमान कितना कम है? पाँच। उसी दिन सुबह तीन बजे भी इन्हीं शहरों का तापमान रिकॉर्ड किया गया। तालिका देखकर प्रश्नों का उत्तर दो। ऑप्शन, तालिका पर विचार करके प्रश्नों का उत्तर दो। क, सुबह के तीन बजे किस शहर का तापमान सबसे कम था? कल्पना करो कि तुम वहाँ हो और यह बताओ कि उस तापमान में तुम कैसा महसूस करोगे। ख, चेन्नई में शाम के तीन बजे और सुबह के तीन बजे के तापमान में क्या अंतर है? भोपाल में? यहाँ एक तालिका में नगरों के नाम और सुबह के तीन बजे तापमान क्या था दिया गया है। चेन्नई इक्कीस दशमलव एक, मुंबई उन्नीस दशमलव शून्य, तिरुवनंतपुरम इक्कीस दशमलव छः, कोलकाता तेरह दशमलव एक, भोपाल नौ दशमलव आठ, श्रीनगर एक दशमलव तीन, गुवाहाटी बारह दशमलव आठ, जयपुर दस दशमलव दो। इसी के साथ चौदह अध्यायों वाली इस पुस्तक का दसवां अध्याय यहाँ पूरा हुआ।
स्वर मोइनुल हसन न्याजी। तकनीकी नियंत्रण बैटलैंग लिंगदोह। तकनीकी सहायक विकास संघवान। निर्माण सहयोग रुचि शर्मा। निर्माण एवं निर्देशन विमलेश चौधरी। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.